इस वाली लकड़ी के अंदर में देखो पूरी फंगस लगी है ना ये। यहाँ पर हम इसे ना अपनी लैंग्वेज में कुएड़ कहते हैं। बहुत छोटी हैं दोनों। शायद आज का मौसम ना काफ़ी ज़्यादा ठंडा हो गया। आज से मौसम बिल्कुल चेंज सा हो गया। जैसे कल तक अच्छी खासी धूप खिली थी ना, आज बिल्कुल ही चेंज हो गया। यानी कि मौसम देखोगे ना, आसमान में अब आपको बादल दिखना शुरू हो जाएंगे। आज धूप इतनी बिल्कुल इतनी लाइट है ना, अभी तक फील नहीं हो रही है। अभी सुबह के ग्यारह बज रहे हैं। आज काफ़ी देर से व्लॉगिंग की शुरुआत कर रहा हूँ। उसका रीज़न ये है कि अभी जस्ट थोड़ी देर पहले तक ना धूप नहीं थी, मतलब बादल लगे थे और लो लाइट कंडीशन की वजह से अच्छा दिखना नहीं था। तो मैंने कहा एक बार थोड़ा सा इंतज़ार करते हैं और उसके बाद में शुरू करते हैं। तो अभी ग्यारह बज रहे हैं सुबह के और ग्यारह बजे का मौसम देखो लग भी नहीं रहा है भाई कि इतना टाइम हो गया। अभी जस्ट ऐसा लग रहा है कि सुबह ही हो रही है। उसका रीज़न है कि मौसम बिल्कुल चेंज होना शुरू हो गया है, बादल देखो आना शुरू हो गए। आज ट्वेंटी फोर है और मुझे लगता है इस मंथ के एंड होते होते जिस तरीके से ठंड बढ़ रही है ना, उस तरीके से कहीं ना कहीं एंड तक ना इस मंथ के या फिर जनवरी के स्टार्टिंग में हमें बर्फ़ देखने को ज़रूर मिल जाएगी। अपने गांव में नहीं, लेकिन जो सामने वाली चोटियां हैं ना, ये चोटियां ऊपर में, ये हमारे गांव के ऊपर वाली चोटियां, इनमें तो बर्फ़ देखना शुरू हो ही जाएगा। मतलब जिस तरीके से ठंडा मौसम हो रहा है ना अभी के टाइम पर, उसको देख कर कह रहा हूँ मैं। अभी आ रखा हूँ मैं अपने खलियान की तरफ में। हम इस जगह को खलियान कहते हैं। पहले था खलियान, अभी के टाइम पर तो खलियान नहीं है यार। लेकिन आप ये कह सकते हैं कि इस साइड में अपना थोड़ा खेत है, जहाँ पर कि हम क्या करते हैं, यहाँ पर लकड़ियाँ स्टोर करके रखते हैं हम अपनी ना। थोड़ी बहुत यहाँ पर रखी है, थोड़ी सी वहाँ पर है। और अभी पता मुझे करना क्या है, मैं थोड़ा सा लकड़ी फाड़ूंगा क्योंकि अब बारिश का टाइम आ गया ना। अब ये देखो सामने वाली पहाड़ियाँ देखो पूरी मतलब ढकी पड़ी हैं, छाँव आ रखी है वहाँ पे, धूप नहीं है, धूप थोड़ी थोड़ी कहीं कहीं पर है। तो आज लग भी ऐसा रहा है कि शाम तक ना अच्छी खासी बारिश देखने को मिल सकती है। ज़्यादा भी ना मिले तो, लेकिन थोड़ा बहुत देखने को मिलेगा बारिश। देखते हैं फिर भी क्या होता है ना। बाकी ठंड की बात करो ना, बिल्कुल ठंडी हवाएं चल रही है, तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा कोल्ड सा फील हो रहा है। तो मुझे दरअसल फाड़ना कौन सा है पता है, ये वाला, ये हमारा अखरोट का पेड़ का है ना एक, ये वाला फाड़ना ये। तो इससे ये सड़ा हुआ तो है, अब देखते हैं, लेकर चलते हैं इसको पहले। भारी काफ़ी था यार। <laughs> तो ये आ गया भाई यहाँ पे, और इसे ही फाड़ना है अभी। अखरोट को।
इस वाली लकड़ी के अंदर में देखो पूरी फंगस लगी है ना ये। यहाँ पर हम इसे ना अपनी लैंग्वेज में कुएड़ कहते हैं, कुएड़ू मतलब कुएड़ू मतलब पॉइजन, जो कि फंगस वाली पॉइजन होती है। तो इसके अंदर में पूरा इसी तरीके से हो रखा है। तो दरअसल मैं इस लकड़ी को इसलिए फाड़ रहा हूँ ना कि जो दिसंबर अब एंड हो रहा है और जनवरी आ रहा है, जनवरी जो महीना होता है वो बहुत हार्श होता है यहाँ पे, बहुत ही ज़्यादा। मतलब आप फेबररी एंड तक करो, कैलकुलेट करके चलो। तो अब जो ठंडियों का टाइम आएगा ना तो बहुत ही मुश्किल होता है। तो हम लोग क्या करते हैं कि जितनी भी सूखी लकड़ियाँ होती हैं वो सारी अभी से इकट्ठा करना शुरू कर देते हैं जनवरी और फरवरी को निकालने के लिए। तो इसके टुकड़े करते हैं फटाफट से और देखते हैं कितना निकलता है। सांस फूलने लगी भाई। पूरा का पूरा यहाँ पर मैंने फाड़ दिया, छोटे छोटे टुकड़े कर दिए। दरअसल इस वाली लकड़ी पे ना दीमक भी लगी है, तो घर पे अगर अभी लेकर जाएंगे, अभी थोड़ा सा छोड़ना पड़ेगा इसे सूखने के लिए यहाँ पे, जब तक दीमक इससे चली नहीं जाती है। पानी गर्म करने के काम आ जाएगा। जिस कलगढ़ वैली को मैं नीचे से दिखाता था ना, आज ऊपर से देखो कुछ ऐसा दिखाई देती है। यहाँ पर एक तूनी की लकड़ी है, तूनी, और बहुत महंगी बिकती है लकड़ी ना। जैसे इस पेड़ की कीमत अभी के टाइम पे बीस तीस हज़ार के लगभग तो होगी, लेकिन जैसे ऊपर वाला पेड़ है ना, ऊपर वाले पेड़ की कीमत लगभग छः सात लाख रुपए है। पहले के टाइम पर ना हम यहाँ पर ना अपनी धान और ये जो मोटा अनाज है उस चीज़ को कूटा करते थे, इकट्ठा करा करते थे, इसलिए इस जगह को ना खलियान कहते थे। लेकिन अभी के टाइम पर तो ऐसा हो गया, बिल्कुल अभी के टाइम पर नहीं है खलियान के लायक, यूज़ करने के लायक। अभी तो बस लकड़ी स्टोर करने के काम आ रहा है बस। और ये देखो, ये ये है इंटरेस्टिंग चीज़। तो ये इस तरीके से ना हम यहाँ पर घास स्टोर किया करते हैं ठंडियों में या फिर बरसात के टाइम पे ना। और जब घास की दिक्कत होती है तब हम इस घास को निकाल के गायों को खिलाते हैं। तो ये एक एक गड्ढे बना रखे हैं घास के, और उसको एक के बाद एक के ऊपर चढ़ा के इस वाली लकड़ी पे बांध रखा है, मतलब पूरा का पूरा। जैसे ये वाली है तो ये वाली लकड़ी पे बांध रखा है। और ऐसे में घास ख़राब भी नहीं होता, पानी भी नहीं जाता इसके अंदर भी ना। वाटर प्रूफ का काम भी करता है भाई साथ में।
मैं निमदरी ख्वाल में आया ना, तो निमदरी ख्वाल दरअसल हमारा भी पहला निमदरी ख्वाल ही था ना, अभी हम दूसरी जगह पे शिफ्ट हो गए। तो दादी का यहाँ पे ना भात बन रहा, भात, तो ये वाला।
ना नुकोली दी नुकोली दी पते लगा पकाड़ी चार लड़ किसको चल
और तो तो अभी के टाइम पर साढ़े दस ग्यारह बज गई वन है।
हाँ टाइम भी हो गया।
अभी तुम लोग को खाना नहीं खाया ना?
ना ना खाणो का खाणो आ तो
हाँ अभी अभी के टाइम पर इनका खाना भी नहीं खाया गया। फिर बाकी मस्त तरीके से लगे हैं खाना बनाने पे। तो दादी का अभी तो भात बन रहा है और थोड़ी देर में खाएगी, और दादी औरों का अभी खाने वाले हैं थोड़ी देर में।
दुई बजी दिन भयो यार। आज यो खाने की तैयारी होनी अभी।
अभी अभी सुबह नहीं हुई है ना यहाँ पे, तो इसलिए अभी खाना नहीं खा रहे हैं भाई। अपने उस साइड में दिन हो गई है। <laughs> हाँ, और ये अपना गांव जो कि अभी के समय पर बड़ा खूबसूरत दिखाई दे रहा है ना, बहुत ही खूबसूरत। उस साइड में पूरा नीला आसमान है यार। कितनी छोटी है देखो, ओए। <laughs> बहुत छोटी है दोनों, शायद दो अभी हो रखी है ना, शायद कल परसों की। नाक में भी ना रेगुलर पानी आ रहा है। दरअसल काफ़ी ज़्यादा ठंड है ना, इसकी वजह से हो रहा है। तो ये अचानक से बदला यार मौसम, मतलब कल तक इतना था भी नहीं जैसा कि आज हो गया, मतलब ना कि अब बारिश देखना, अब जब बारिश लगेगी ना यहाँ पे तो रेगुलर लगेगी, फिर रुकने का नाम नहीं लेगी बारिश, फिर हल्की फुल्की बारिश रेगुलर रहेगी। और उस टाइम पर मैं आपको बहुत अच्छे व्यू, क्योंकि हरियाली छाना शुरू हो जाएगा बारिश की वजह से, तीन चार दिन में ही मतलब हरियाली दिखना शुरू हो जाएगा। तो उसके बाद में काफ़ी अच्छा मौसम दिखाने को मिलेगा, बादल दिखाने को मिलेंगे, बादल नीचे रहेंगे पहाड़ों से उसको दिखाएंगे, हम काफ़ी ऊंचाई में रहेंगे, ठीक है। और ठंडियों के टाइम पर जब बारिश लगती है ना, तो हमारे यहाँ पर खाजा हो गया, भटून हो गया, बहुत सी चीज़ें बनती है ना, बाड़ी हो गई, ये सब चीज़ें बनाते हैं, तो उस खाने को भी दिखाएंगे और बड़ा मज़ा आता है उस खाने को बनाने में भी, और बहुत टेस्टी होता है, हेल्दी मतलब। के टाइम पर थोड़ा सा घूमने के लिए रखा हूँ। और ठंड की बात करूँ ना, ठंड बहुत ज़्यादा बढ़ गई है भाई, बहुत ज़्यादा। मतलब कि अभी दिन का टाइम है, आ, अभी के टाइम पर अच्छी खासी धूप होनी चाहिए थी, लेकिन धूप के हाल देख सकते हैं किस तरीके से हो रखी है, हल्की धूप है, बादल लगे हैं। बाकी मुझे लगता है ना उधर को रुद्रप्रयाग चमोली की साइड में बारिश हो रही है शायद, उस साइड में ना, क्योंकि आज हिमालय नहीं दिख रहा है, पूरे बादल लगे हैं उस साइड में और अच्छी खासी बारिश हो रही है। अपने यहाँ पर बारिश का इंतज़ार करें कि कब बारिश हो, यहाँ पे बारिश हो जाएगी तो अच्छा है यार, बढ़िया है, क्योंकि थोड़ा बहुत मतलब ग्रीनरी देखने को मिल जाएगी। और अभी थोड़ी देर में मुझे जाना है खेत में, तो खेत में आ, आज हम अदरक निकाल रहे हैं ना खेतों से, तो वहाँ से अदरक भी लेके आनी है यार, अभी टाइम से जाना पड़ेगा। <laughs> अभी के समय पर ना घर पे आ गया हूँ और अब जा रहा हूँ सीधा खेत में। तो थोड़ा घर पे गाय के लिए कुछ जो हम पींडा कहते हैं बेसिकली, तो पकाने के लिए रखा है। पींडा का मतलब ये समझ लो कि चावल जो भी खाना बनता है थोड़ा बहुत ना, जो दूध देती है उसके लिए। जिस जगह पर अभी मैं जा रहा हूँ उस जगह को तिमलखाल धार कहते हैं, मतलब कि हमारे खेत है जहाँ पे, उसको कहते हैं बाटोल।
बाटोल मतलब कि बाट बाट का मतलब होता है रास्ता हमारे यहाँ पे ना बा, बाटू कहते हैं रास्ते को। तो मैंने एक पहले वाले ब्लॉग में बताया भी था कि जहाँ पर कि अदरक हो रखी है राइट तो उसी जगह पर जा रहा हूँ मैं। इसे देखो ये। <laughs> कैसी? बस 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 बस। ना अपना अपना तो ये हो रखी है यहाँ पे अदरक ना। अदरक भी सही हो रखी है, बढ़िया हो रखी है। मतलब कि आप ये देखो, इतने बड़े बड़े हो रखे हैं तो काफ़ी है ये। तो हाथ पकड़ रखा मुँह के अंदर में। ए, चल। तो ये हो रखा अदरक ना, ऐसा निकल रहा है कुछ। तो मेरे हिसाब से ठीक है मतलब अदरक कुछ बुरा नहीं है अच्छा तरीके से हो रखा है। तो काफ़ी सारा है यहाँ पे ना। मैं ऐसा करता हूँ, कट्टा भरता हूँ, कट्टा भर के निकलता हूँ फिर घर। तो एक बोरी अदरक ना निकाल दी है दरअसल, लगभग वही है तीस चालीस किलो के समथिंग है, तीस पैंतीस किलो होगा मतलब। तो इसको ले जाने वाला हूँ और यहाँ से ले जाना भी बहुत मुश्किल है भाई। इस वाले खेत में ना लगभग तीस से पैंतीस किलो अदरक लगी थी। तो ये लगाओ कि ये पैंतीस पैंतीस चालीस चालीस किलो के कट्टे लगभग छः कट्टे निकल गए मतलब इस वाले खेत में ना। तो ठीक है मतलब सिक्स टाइम हुआ है छः गुना ज़्यादा हुआ है, जो कि अच्छी चीज़ है।